हेलो गाइस, कैसे हैं आप? Welcome back to literature information. हम लोग डिस्कस कर रहे थे मॉडर्न पोइट्री को, जिसमें हम लोग वेस्टलैंड को डिस्कस कर रहे थे। हम लोग T.S. Eliot की बायोग्राफी को डिस्कस कर चुके हैं, वेस्टलैंड के बारे में भी डिटेल से डिस्कशन की है, ब्यूरल ऑफ the dead को भी डिस्कस कर चुके हैं। ये हम लोग का फर्स्ट सेक्शन था। सेकंड सेक्शन को हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जिसका हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट पढ़ लिया था। मैंने आपको बताया था कि इस पोएम के अंदर दो स्टोरीज़ हैं, जिसमें से हम लोग एक स्टोरी डिस्कस कर चुके थे और अब हम लोग सेकंड वन डिस्कस करेंगे। ये सब कुछ हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। यहाँ से हम लोगों की आज की स्टोरी स्टार्ट होगी। स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर क्या बात हुई है कि when Lil's husband got demobbed I said. अब यहाँ पर बेसिकली दो लेडीज़ बैठी हुई हैं, ठीक है, और एक वुमेन है जो लो क्लास सोसाइटी से बिलोंग करती है, एक बार है लंदन का, वहाँ तीन लोग हैं, दो लेडीज़ और एक मैन। अब दोनों आपस में बात कर रही हैं। लिल वुमेन का नाम है जिसकी स्टोरी है ये, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। When Lil's husband got demobbed. Demobbed का क्या मतलब होता है? एक हजूम का हिस्सा होना। वहाँ से घर की तरफ आ रहा है इसका शोहर, हस्बैंड उसका, ठीक है। I said वाली जो है ना, ये आई आई का हम लोगों को बता रहा है कि ये दूसरी लेडी है, और लिल क्या है, ये एक और लेडी है, दो लेडीज़ बैठी हुई हैं, ठीक है। I didn't mince my words, I said to her myself. अब यहाँ पर लेडी कह रही है कि मैंने उसको क्या कहा। अब यहाँ पे ये hurry up please it's time, इसका क्या मतलब है? ये हम लोगों के पास वेटर है जो बार बार आके उनको रिमाइंड करवा रहा है कि पब क्लोज हो चुका है और आप लोग जल्दी करें। अच्छा, अब लेडी और उन दोनों की आपस में कन्वर्सेशन बताई है, दो लेडीज़ की, एक लिल है और दूसरी रॉक लेडी है, ठीक है। अच्छा, क्या बात हो रही है? Now Albert's coming back, make yourself a bit smart, कि भाई अब तुम्हारे हस्बैंड वापस आ रहे हैं, एल्बर्ट वापस आ रहा है, अपने आप को यंग बनाओ, अपने आप को खूबसूरत बनाओ। He will want to know what you done with that money he gave you. वो ज़रूर जानना चाहेगा कि उसने जो तुम्हें पैसे दिए थे उससे तुमने किया क्या। To get yourself some teeth. यहाँ पर वो उसको टीथ के बारे में कहेगी कि तुम्हारे दांत जो हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हुए हैं, कोई न्यू लगवा लो, जो पैसे तुम्हारे हस्बैंड ने तुम्हें दिए थे उनको यूज़ करो। अब वो क्या कह रही है, he did, I was there, उसने तुम्हें दिए थे पैसे, मैं वहाँ पर थी। You have them all out Lil and get a nice set, कोई नाइस सेट लगवा लो दांतों का। वो क्या कहती है कि तुम्हारे हस्बैंड ने क्या कहा था, he said I swear I can't bear to look at you, कि मतलब तुम्हारे दांत ऐसे कि मैं तुम्हें तो देख भी नहीं सकता, उसके हस्बैंड ने उसको कहा, ठीक है। And no more can't I, मैं भी नहीं देख सकती। I said, मैंने कहा। And think of poor Albert, उस बेचारे एल्बर्ट के बारे में सोचो। He is been in the army four years, वो चार साल से आर्मी में था। He wants a good time, अब वो अच्छा टाइम चाहता है, मतलब यहाँ पे किसकी बात हो रही है, सेक्स की बात हो रही है फिर से, ठीक है। And if you don't give it him, अगर तुम उसको वो ये नहीं दोगी जो वो चाह रहा है, there is other will, I said. अब वो कह रही है कि अगर तुम उसको नहीं दे सकती तो और भी लोग हैं यहाँ पर जो उसको देंगे ये सब कुछ। ओ is there, अब ये लिल ने जवाब दिया। लिल कह रही है अच्छा तो ये बात है, she said, उसने कहा। Something oh that I said. फिर यहाँ पर उस लेडी ने कहा है समथिंग लाइक that. अच्छा अब then I know who to thank, she said and give me a straight look. फिर आगे लिल ने कहा अच्छा तो मुझे पता है कि किसको शुक्रिया अदा करना है, और उसको स्ट्रेट लुक दिया, ठीक है। नेक्स्ट फिर यहाँ फिर वेटर आता है, उनको याद दिलाता है कि भाई पब क्लोज हो चुका है, अपनी गॉसिपिंग बाहर जाके कर लो, बस कर दो। लेकिन वो लोग उसको इग्नोर कर देती हैं और अपनी कन्वर्सेशन जारी रखती हैं। अब वो क्या कहती है lady Rock, if you don't like it you can get on with it, I said, others can pick and choose if you can't. अब वो क्या कह रही है कि अगर तुम्हें अल-, अल्बर्ट नहीं चाहिए तो तुम उसको छोड़ दो, तुम उसके साथ क्यों हो, कोई और आएंगे और वो उसको चूज़ कर लेंगे। फिर वो कहती है but if Albert makes off it won't be for lack of telling, you ought to be ashamed, I said to look so antique and her only thirty one. अब वो यहाँ पे कह रही है लेकिन अगर एल्बर्ट ने तुम्हें छोड़ दिया तो फिर अशेम्ड फील ना करना और मुझे ये नहीं कहना कि मैंने तुम्हें वार्न नहीं किया। वो कह रही है कि तुम इतनी ओल्ड दिख रही हो, हालांकि सिर्फ तुम्हारी एज थर्टी वन है। अब वो आगे से क्या जवाब देती है लिल कि I can't help it, she said pulling a long face. Long face मतलब सैड होती है वो, ठीक है। अब वो कहती है कि मैं, मेरी इसमें क्या गलती है कि मैं अब ऐसी दिखती हूँ। वो कहती है it's them pills I took, ये उन पिल्स की वजह से जो मैंने ली थी, to bring it off she said. अब वो क्यों उसने पिल्स ली थी ये देखते हैं आगे। She is had five already and nearly died of young George, मतलब उसने प्रेगनेंसी के दौरान पिल्स ली थी, उसके ऑलरेडी पांच बच्चे थे और फिफ्थ बच्चे की दफ़ा जिसका नाम जॉर्ज था वो नियरली डाइड थी, मतलब सेंसिटिव थी बहुत ज़्यादा उसकी कंडीशन। और सिक्स्थ वन जिसकी वजह से उसका अबॉर्शन हुआ, उसने पिल्स ली, वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी उसको, इसलिए उसने पिल्स ली। अब वो क्या कह रही है कि the chemist said it would be all right but I have never been the same. वो कह रही है जिसने मुझे पिल्स दी थी अबॉर्शन के लिए, जिस डॉक्टर ने, उसने कहा था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और तुम पहले जैसी दिखोगी, अबॉर्शन पिल्स ले लो। उसने ले ली पिल्स और उसकी हालत पहले से ज़्यादा ख़राब हो गई, मतलब फिज़िकली उसकी हालत जो थी वो ठीक है ख़राब हो गई। अच्छा आगे क्या होता है, लेडी रॉक कहती है you are a proper fool, तुम पागल हो। I said, मैंने कहा, मतलब लेडी रॉक ने। Well if Albert won't leave you alone there it is, I said, what you get married for if you don't want children.
अब यहाँ पर वो कहती है कि अगर एल्बर्ट तुम्हें नहीं छोड़ना चाहता तो तुमने फिर शादी क्यों की, अगर तुम्हें बच्चे भी नहीं चाहिए थे। अब यहाँ पर ये होता है ना यूरोपियन कल्चर के अंदर कि शादी से पहले ही सब कुछ हो जाता है और वो लोग शादी बहुत बाद में करते हैं, तो ये वो वाला सीन बता रहे हैं, ठीक है। आगे फिर वेटर आता है, वो कहते हैं hurry up please it's time, pub close हो चुका है, आप लोग जल्दी कर लें। फिर वो कहते हैं well that Sunday Albert was home, they had a hot gammon. Gammon का होता है ये पिग का गोश्त होता है, वो लोग खाते हैं वहाँ पे, ठीक है। And they asked me in to dinner to get the beauty of it hot. अब यहाँ पर एल्बर्ट और लिल दोनों होते हैं घर पर, इंजॉय कर रहे होते हैं अपना डिनर, और वहाँ पे लेडी रॉक जो है उसको वो लोग बुलाते हैं डिनर के लिए, ये बात हो रही है यहाँ पर। फिर वेटर कहता है hurry up please it's time, hurry up please it's time. फिर वो कहते हैं good night Bill, good night Lou, good night May, good night tata, good night, good night, good night ladies, good night sweet ladies, good night, good night. अच्छा, अब यहाँ पर ये गुड नाइट गुड नाइट बार बार क्या बता रही है, ये शेक्सपियर के प्ले से लिया है, हैमलेट से। यहाँ पर हैमलेट से ये इसलिए लिया है क्योंकि हैमलेट एक ट्रेजेडी थी और यहाँ पर उनकी मैरिड लाइफ जो थी ये भी एक ट्रेजेडी थी, लिल की और एल्बर्ट की। अब ये तो मैंने आपको बताया स्टेंजा वाइज, अब बेसिकली इसके अंदर क्या बात हुई है मैं आपको बताती हूँ। हम लोगों ने पढ़ा कि दो लेडीज़ हैं, दोनों आपस में कन्वर्सेशन कर रही होती हैं और एक बार में वो बैठी हुई हैं जहाँ पे वेटर बार बार उनको आकर बोल रहा है कि प्लीज़ जल्दी करें, it's time, hurry up please, it's time. और वो लोग अपनी स्टोरी जो है वो कंटिन्यू रखती हैं, कन्वर्सेशन कंटिन्यू रखती हैं और उसको इग्नोर कर रही हैं। बेसिकली हो क्या रहा है कि स्टोरी के अंदर बात हो रही है लिल के बारे में। उसका हस्बैंड वापस आ रहा है वॉर से, वो आर्मी में है, तो वो लिल को मशवरे दे रही है कि अपनी पर्सनालिटी को थोड़ा ग्रूम करो, स्मार्ट बनो, अपने दांत सही करवाओ, तुम्हारे दांत बहुत बुरे लग रहे हैं, जो तुम्हें अल्बर्ट ने पैसे दिए थे उससे कोई न्यू सेट लगवा लो दांतों का, उस बेचारे के बारे में सोचो क्योंकि अल्बर्ट को उसके दांत नहीं पसंद थे, ठीक है। इसका शौहर चार साल से आर्मी में है, अब वो घर आ रहा है तो उसको प्लेजरेबल टाइम चाहिए। वो कहती है अगर तुम उसको प्लेजरेबल टाइम नहीं दे सकती तो दूसरे दे देंगे। लिल कहती है ओ is that so? तो लेडी कहती है, लेडी रॉक, हाँ समथिंग लाइक that. फिर लिल सरकास्टिकली बोलती है कि फिर तो मुझे पता है कि मुझे किसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। अब लिल की ये बात सुनकर वो उसे एक्सप्लेन करती है कि तुमने मुझे डाउटफुल लुक दिया। इतने में वेटर फिर आता है और वो कहता है कि प्लीज़ पब क्लोज़ हो चुका है, आप लोग जल्दी करें। लेकिन उसको फिर वो लोग इग्नोर कर देती हैं और लेडी लिल को कहती है कि if you don't like the things the way they are then move on, कोई और आएगा और अल्बर्ट को चूज़ कर लेगा अगर तुम्हें वो पसंद नहीं है तो।
और अगर एल्बर्ट ने तुम्हें छोड़ दिया तो मुझे ना आके कहना कि तुमने मुझे वार्न नहीं किया। तो वो लिल को फिर क्या कहती है कि look at yourself, you look so old. और उसकी एज कितनी थी? 31। अब लिल कहती है कि इसमें मेरी क्या गलती है कि मैं कुछ नहीं कर सकती, मेरा ये हाल इस वजह से हुआ क्योंकि मैंने एबॉर्शन पिल्स ली थी। अब एबॉर्शन पिल्स उसने ली थी क्योंकि उसके 5 बच्चे ऑलरेडी थे और आखिरी बच्चे की डिलीवरी के वक्त उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब उसको डॉक्टर ने पिल्स दी एबॉर्शन की, जिसकी वजह से उसकी हालत और ज़्यादा ख़राब हो गई। अब उसके ऊपर उसको दूसरी लेडी कहती है, लेडी रॉक, कि तुम पागल हो। लिल से कहा कि अगर तुम्हें बच्चे नहीं चाहिए तो तुमने अल्बर्ट से शादी क्यों की। अब होता है ना ये वाला यूरोपियन कल्चर के अंदर कि मैंने आपको आगे भी बताया। फिर वेटर आता है, वो उनको आगे याद दिलाता है कि भाई जल्दी करें, पब क्लोज़ हो चुका है, लेकिन वो लोग फिर उसको इग्नोर कर देती हैं। फिर बताते हैं कि जी संडे को एल्बर्ट ने और लिल ने उनको डिनर के ऊपर बुलाया उस लेडी को, और ये यहाँ पर कहानी ख़त्म हो जाती है। दोबारा आके वेटर उनको याद दिलाता है कि आप जल्दी करें, और वो लोग बिल वगैरह देती हैं और फिर वो लोग चली जाती हैं और गुड नाइट के ऊपर सारी स्टोरी ख़त्म हो जाती है, जो हम लोगों को बताती है कि उनकी ट्रेजेडी, मैरिड लाइफ की ट्रेजेडी, ठीक है। अब बेसिकली सेकंड सेक्शन के अंदर इलियट ने क्या बताया, मॉडर्न वर्ल्ड की स्टेरिलिटी के बारे में बताया कि मॉडर्न वर्ल्ड की सोच कैसी है और इनएबिलिटी सोसाइटी के साथ कनेक्ट होने की, कम्युनिकेट करने की। उसके अलावा दो डिफरेंट सेंसेस की बात की पोइट ने। डेथ की बात कैसे हुई है अबॉर्शन फॉर्म में, उसके अलावा रिपीटेशन सेंटेंस की हुई, हरी अप it's time, ठीक है। उसके अलावा इलियट का ये स्टाइल है वेस्टलैंड के अंदर, elusive, complex, historical, mythological, literary ideas को न्यू फॉर्म में बताता है। अगर हम लोग क्रिटिकली सेकंड सेक्शन के बारे में देखें तो दो लेडीज़ सेक्स के बारे में बात कर रही हैं कि सेक्स मैटर्स। लिल का जो हस्बैंड है वो 4 साल बाद आ रहा है and he wants an active sex life. अब यहाँ एक लेडी ऑफ रॉक है जो एडवाइस कर रही है लिल को कि वो यंग और प्रिटी दिखे ताकि उसका हस्बैंड उसको प्यार कर सके, नहीं तो कोई और लड़की उसको ले जाएगी। अब जो लिली है वो परेशान है कि वो सेक्स की वजह से 5 दफ़ा माँ बन चुकी है और 6 टाइम उसकी हालत जो थी उसने अबॉर्शन करवा दिया, ठीक है, जिसकी वजह से जो उसने पिल्स ली उससे उसकी हेल्थ और ख़राब हो गई। अब लिल क्या है, वो बेसिकली फ्रस्ट्रेटेड है और कंफ्यूज है यहाँ पर, ठीक है। तो सिंपली इसके अंदर गेम ऑफ चेस के अंदर हम लोगों को फर्स्ट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन ऑफ ड्राइंग रूम मिला, सेकंड के अंदर सेक्स इन हाई सोसाइटी मिला और थर्ड के अंदर married life of the lower class बताया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या सबक मिला ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन किया है, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी, लेक्चर अच्छा समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।